दोस्तों देखिए, IPL का बहुत ही ज़बरदस्त मैच खेला जाएगा जो कि राजस्थान और मुंबई के बीच खेला जाएगा। दोनों टीमें आमने सामने काफ़ी मजबूत हैं, तो आप लोग देखिएगा बहुत ही रोमांचक होगा। यदि आप लोग टीम क्रिएट करते हैं तो आपको कैसे टीम को लगाना है, तो सबसे पहले आपको मेन पॉइंट मैं आपको बता देना चाहता हूं। सबसे मेन पॉइंट ये होता है पिच रिपोर्ट जानना। यदि आपको पिच रिपोर्ट अच्छे से पता है तो आप आसानी से जो है टीम लगा के अच्छा से अच्छा पैसा विन कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ पिच रिपोर्ट कैसा है, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच है, कौन कौन से प्लेयर को आपको लेना है, तो आप लोग देखिएगा बहुत ही रोमांचक है। चलते सीधा वीडियो को शुरू करते हुए दिखाते हैं। देखिए, बल्ले से होगा धूम धड़ाका या गेंदबाजों का चलेगा जादू, जाने सवाई मानसिंह स्टेडियम की पिच रिपोर्ट। IPL 2024 में राजस्थान रॉयल्स की टीम मुंबई इंडियंस के खिलाफ अपने घरेलू मैदान जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम पर उतरेगी। रॉयल्स की टीम अभी टेबल में टॉप पर चल रही है। चलिए आपको बताते हैं कि इस मैच में जयपुर की पिच कैसी रहने वाली है। जयपुर IPL 2024 के अड़तीसवें मैच में राजस्थान रॉयल्स की टक्कर मुंबई इंडियंस से होगी। राजस्थान बेहतरीन लय में है और सात मैचों में से छह मैच जीत के साथ टेबल में टॉप पर चल रही है। टीम का प्लेऑफ में पहुंचना पक्का दिख रहा है। दूसरी तरफ मुंबई इंडियंस के प्रदर्शन में निरंतरता की कमी है। हैट्रिक के हार से शुरुआत करने के लिए शुरुआत करने के बाद हार्दिक पांड्या की टीम ने अगले चार मैचों में तीन जीत हासिल की है। हालांकि उन्हें अभी जीत खुद से नीचे की टीम के खिलाफ मिली है। यह मुकाबला जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम पर होगा। सवाई मानसिंह स्टेडियम की पिच रिपोर्ट क्या है, तो सबसे मेन पॉइंट है दोस्तों यही होता है पिच रिपोर्ट जानना। यदि आप लोग टीम लगा रहे हैं तो आपको सबसे मेन पॉइंट होता है पिच रिपोर्ट जानना। यदि आपको पिच रिपोर्ट के बारे में अच्छी तरह से पता है तो आप अच्छा से अच्छा टीम बना सकते हैं और मैं गारंटी लेता हूं कि आप अच्छा से अच्छा एक न एक दिन विन कर सकते हैं। तो सबसे मेन पॉइंट ये होता है पिच रिपोर्ट जानना। तो क्या है आगे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए, सवाई मानसिंह स्टेडियम पर यह इस सीजन का आखिरी मुकाबला होगा। अभी तक यहाँ की पिच बैटिंग के लिए आदर्श रही है। किसी भी मैच में 200 का स्कोर नहीं बना, लेकिन सबसे छोटा स्कोर 173 रहा है। यहाँ एक सौ संतानवे का लक्ष्य भी हासिल हो चुका है। ऐसे में पिच एक बार फिर बल्लेबाजों के लिए आसान होने वाली है। यही वजह है कि 200 रन बनने पर किसी को हैरानी नहीं होनी चाहिए। टॉस जीतने वाली टीम बॉलिंग ले सकती है। इस पिच पे बताया जा रहा है कि इस पे जो है रन बनते हैं, तो यदि इस पे रन बनेंगे तो विकेट जरूर गिरेंगे। तो आप मान के चलिए बैटमैन को ज़्यादा पिक करना है, फिलहाल विकेट भी गिरेंगे तो आप दोनों को पिक करके चलिएगा। उसके बाद ये देखिए मैं आपको और दिखाना चाहूँगा जयपुर में मौसम का हाल क्या रहने वाला है। उत्तर भारत में गर्मी तेज़ी से बढ़ रही है। जयपुर में सोमवार को अधिकतम तापमान सैंतीस डिग्री तक जा सकता है। मैच के समय भी इसके तीस से ऊपर रहने की संभावना है। दिन में बादल जरूर आसान दिन में बादल जरूर आसमान पर दिख सकते हैं, लेकिन बारिश की कोई उम्मीद नहीं है। इसका मतलब है कि फैंस को पूरा मुकाबला देखने को मिलेगा। तो फिलहाल दोस्तों जो भी है मैंने आपको बता दिया है। देखिए दोनों टीमों का नाम यहाँ मेंशन किया गया है, तो आप लोग देख सकते हैं, तो आप लोग पढ़ सकते हैं। तो जो भी था मैंने आपको बता दिया है। ये मैच खेला जाएगा शाम को साढ़े सात बजे से। तो दोस्तों ये मैच शाम को साढ़े सात बजे से खेला जाएगा। इसमें दे रहा है स्टार्स स्पोर्ट नेटवर्क और जियो सिनेमा पर भी आप लोग देख सकते हैं, तो आप लोग देखिएगा। बहुत ही रोमांचक मैच होने वाला है। तो इसी तरह से आपको मैच लगाना है, पिच रिपोर्ट के बारे में आपको जान लेना है, तो कैसे क्या करना है यदि आप लोग नहीं जान रहे हैं तो हमें ज़रूर कमेंट करिएगा, तो मैं आपको बताऊंगा कैसे टीम को क्रिएट किया जाता है। तो भाई आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा इस वीडियो के माध्यम से। बस इतना ही, जो भी था मैंने आपको बता दिया है पिच के बारे में। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद।